Hello friends, welcome back to Sonika kitchen.
Methi dana, Gond और गुड़ के लड्डू हम कैसे परफेक्ट तरीके से बनाएँ तो ये रेसिपी आप फुल वॉच करना, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। ये दो चम्मच मैंने मेथी दाना लिया है। यदि कोई आपके घर में शुगर पेशेंट हो तो आप मेथी दाना ज़्यादा भी ले सकते हैं। और ये मैंने मेथी दाना को मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था और इसका पाउडर बना लिया था। आप चाहें तो इसे दरदरा भी पीस सकते हैं। अब इस पाउडर में थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसको अच्छे से गीला कर लेंगे। मेथी दाना पाउडर में ज़्यादा दूध नहीं डालेंगे। कहते हैं ना कि मेथी दाने को जब हम भिगो के रखते हैं तो मेथी दाना लेस छोड़ जाता है, तो हमें ज़्यादा दूध नहीं डालना है, सिर्फ गीला करके रख देना है। ये कढ़ाई में मैंने 300 ग्राम Desi ghee लिया है। जब घी गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को हम लो कर देंगे और गोंद को हम थोड़ा-थोड़ा करके ही डाल के फ्राई करेंगे। यदि इकट्ठी गोंद डाल देंगे तो गोंद जो है अंदर से कच्ची रह जाएगी, बाहर से फूल जाएगी। इसलिए इस बात का आप ध्यान रखना, लो फ्लेम पर ही गोंद को थोड़ा-थोड़ा डाल के ही फ्राई करें। ये मैंने काजू बादाम लिया है, ऑप्शनल है, आप ड्राई फ्रूट कम ज़्यादा कर सकते हैं। काजू बादाम को भी हम एक मिनट तक घी में पकाएंगे और फ्राई करके निकाल लेंगे। थोड़ी सी किशमिश ली है, इसे भी फ्राई करके हम निकाल लेंगे। फिर हम इसमें Makhane डालेंगे और इसे भी एक मिनट फ्राई करके हम निकाल लेंगे। सारे ड्राई फ्रूट्स को हमने फ्राई कर लिया है। घी जो है कढ़ाई में थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, थोड़े से घी को हम कटोरी में निकाल लेंगे और थोड़ा घी कढ़ाई में रहने देंगे। उसमें हम डालेंगे तरबूज के बीज और दो बड़े चम्मच भर के नारियल बूरा डालेंगे और एक मिनट फ्राई करने के बाद इसे भी निकाल लेंगे। फिर कढ़ाई में हम दो चम्मच घी डालेंगे, उसमें Khas khas डालेंगे, बहुत ही फ़ायदेमंद होती है तो Khas khas को आप ज़रूर ऐड करिएगा। इसे भी एक मिनट फ्राई करने के बाद निकाल लेंगे। फिर हम कढ़ाई में दो चम्मच Desi ghee डालेंगे और ये जो मेथी दाना था हमने दूध से गीला करके हल्का रखा था उसे भी फ्राई करेंगे और जब थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तो इसे भी निकाल लेंगे। तो सारे ड्राई फ्रूट्स को हमने अच्छे से घी में फ्राई कर लिया है। अब हम ड्राई फ्रूट को चॉप भी कर सकते हैं और मिक्सी में ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो काजू बादाम को जो है मैंने चॉपर से चॉप कर लिया है और जो Makhane थे उसे भी मैंने चॉपर में डाल के चॉप कर लिया है। आप चाहें तो हाथों से, नाइफ से भी कर सकते हैं चॉप। और ये जो हमारी गोंद है जिसे हमने फ्राई किया था, गोंद ज़्यादा ऐड करेंगे, इसे हम मैशर से अच्छे से क्रश कर लेंगे या एक कटोरी से अच्छे से मैश करके क्रश कर देंगे, क्योंकि जब ये लड्डुओं में आती हैं और हम खाते हैं तो बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है, क्रंची क्रंची सा। और ये जो हमने Khas khas को फ्राई किया था, एक कटोरी में निकाला था, उसे डाल देंगे और ये मेथी दाना है, इसे भी डाल देंगे। ये Eliachi powder है जिससे खुशबू अच्छी आएगी और फ्लेवर भी अच्छा लगेगा। यानी सारे ड्राई फ्रूट्स को हम एक बड़ी प्लेट में डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे सारे ड्राई फ्रूट को हम और इसे एक साइड पे ढक के अभी हम रख देंगे।
इन लड्डुओं की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। फिर से हम कढ़ाई लेंगे और उसी कढ़ाई को मैंने टिश्यू पेपर से साफ़ कर लिया था। दो बड़े चम्मच हम देसी घी डालेंगे और एक छोटी कटोरी बेसन डाल देंगे और बेसन को हम खुशबू आने तक लो फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। जब खुशबू आ जाएगी तो ये मैंने एक बड़ा बाउल आटे का लिया है, तो इसे भी बेसन में डाल देंगे और लो फ्लेम पर ही हम आटा और बेसन को अच्छे से भूनते रहेंगे। जब आटे में से खुशबू आने लगेगी और अच्छे से भुन जाएगा, यानी कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा आटे का, फिर हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और आटे को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। और ये जो हमने ड्राई फ्रूट सारा चॉप करके रखा था, इसे एक बड़ी परात में डाल देंगे। फिर जो हमने आटा भूना था उसे भी हम इसी परात में डाल देंगे, यानी सारा आटा इसी परात में डाल देंगे। ये लड्डू बहुत ही टेस्टी बनेंगे। यदि आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अच्छे से ड्राई फ्रूट और आटे को हम मिक्स कर देंगे। ये एक चम्मच मैंने सौंठ ली है जो कि बहुत ही बेनिफिट देती है, उसे ज़रूर ऐड करेंगे। ये पिसी हुई काली मिर्च ली आधी चम्मच, ये मीठे को बैलेंस करने के लिए लिया है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए जितना भी मैंने कढ़ाई में देसी घी लिया था वो थोड़ा सा यानी देसी घी इसमें से अभी बच गया है। अब लो फ्लेम पर हम एक पैन रखेंगे और उसमें आधा कप जितना हम पानी डाल देंगे, जिससे गुड़ जब हम फ्राई पैन में डालेंगे तो गुड़ जो है तले से चिपकेगा नहीं, इसलिए आधा कप जितना पानी ज़रूर डालें। और गुड़ के ऊपर हम थोड़ा सा दो चम्मच यानी घी डाल देंगे और गुड़ को हम मेल्ट करेंगे, यानी चाशनी जैसा हमको गुड़ को नहीं पकाना है, एक तार की चाशनी नहीं करनी है। जब गुड़ मेल्ट हो जाए और थोड़ा सा गाढ़ा होने लगे तभी हम फ्लेम ऑफ कर देंगे, यानी गुड़ जो है दो तीन मिनट में ही पक जाता है। फिर इस गुड़ के सिरप को हम लड्डू के बैटर के ऊपर डाल देंगे और इस प्रोसेस को थोड़ा जल्दी करेंगे। गुड़ जो है अभी गर्म होगा सिरप, तो इसलिए स्पैचुला से पहले मिक्स करेंगे। थोड़ा जब नॉर्मल हो जाएगा तो फिर इसे हाथों से मिक्स करेंगे। तो आपने देखा गुड़ के सिरप को मैंने दोबारा ऐड किया था, थोड़ा सा बच गया था। तो आपने देखा मेथी गोंद गुड़ के लड्डू को कैसे बनाया जाता है। बहुत ही इजी तरीका है, बस ट्रिक आपको फॉलो करते जाना है मेरी ट्रिक को, और ऐसे ही आपके टेस्टी और डिलीशियस लड्डू बनते जाएंगे। घी जितना मैंने आपको बताया था पूरा का पूरा घी लगा है उतना ही। और ये देखिए जो मैं लड्डू बना रही हूँ हाथ से, तो देखिए मैंने हाथों पे कोई भी घी नहीं लगाया है, ना ऑयल ग्रीस किया है। लड्डू ने अपने आप ही जो है घी को मेरे हाथ पे छोड़ दिया है, यानी बिल्कुल परफेक्ट घी डला है। बहुत ही टेस्टी ये लड्डू बनेंगे गोंद वाले।
आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये लड्डू हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। शरीर में जोड़ों का दर्द हो, थकान हो रही हो, कमजोरी महसूस हो रही हो, आप ये लड्डू की रेसिपी ट्राई करें। इससे आपकी कमजोरी, थकान और जो जोड़ों का दर्द है वो भी सही हो जाएगा। इसमें सारी हमने हेल्दी चीज़ें यूज़ करी हैं, तभी मैंने इन लड्डुओं को गुड़ से बनाया है, क्योंकि गुड़ जो है हमारे शरीर को बहुत ही फ़ायदा देता है। ख़ास तौर पर सर्दियों में ये रेसिपी आप घर पर ज़रूर बनाएं। आई होप कि ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और एक और बात, छोटी सी बिल्कुल बेल का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे आने वाली हर मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। एंड टेक केयर। जय माता दी।